हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है shiskha news यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इस चैनल पे आपको शिक्षा जगत की सारी न्यूज़ मिलती है और फ्रेंड्स हमारे चैनल से आप जुड़े रहिए, जो हम आपको एग्ज़ाम की प्रिपरेशन भी कराते हैं, एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कराते हैं फ्रेंड्स एसएससी बैंकिंग रेलवे की। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को जो है आप सब्सक्राइब कर लें। फ्रेंड्स आज की वीडियो जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, है ना, और जो बच्चे उनका सपना था कि रेलवे में जो है, है ना, ड्राइवर कैसे बने, है ना, रेलवे की जो पोस्ट होती है असिस्टेंट लोको पायलट बनना, इस वीडियो में जो है आपको सारी जानकारी मिलेगी, सारी जानकारी मिलेगी फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको कि क्वालिफिकेशन क्या होती है, सैलरी क्या होती है, मेडिकल क्या क्या होता है, उसके लिए क्या क्या पूछा जाता है, है ना। तो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए, मैं इसमें जो है आपको पूरी जानकारी बताऊंगा फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए फ्रेंड्स आगे शुरू करते हैं फ्रेंड्स। और जो बच्चे नए हैं वो चैनल को जो है सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो सबसे पहले जिन जिन भी बच्चों का सपना था कि रेलवे में ड्राइवर कैसे बने, है ना, जो असिस्टेंट लोको पायलट की जो पोस्ट होती है उसी को कहते हैं। देखिए ड्राइवर जो है एक रेलवे की जो है असिस्टेंट लोको पायलट की जो है पोस्ट होती है। अब ये जो पोस्ट है ये इसके लिए क्राइटेरिया क्या होता है, है ना, क्राइटेरिया क्या होता है, सिर्फ आपको जो है टेंथ टेंथ पास होना टेंथ पास होना ज़रूरी है और आपके पास कोई भी टेक्निकल डिग्री टेक्निकल डिग्री होनी ज़रूरी है, है ना। या तो आप टेंथ पास और टेक्निकल डिग्री। अब टेक्निकल डिग्री में क्या है, या तो आपके पास आईटीआई हो, ठीक है फ्रेंड्स, या तो आपके पास आईटीआई हो, या आपके पास डिप्लोमा हो तीन साल का, या आपके पास बीटेक की डिग्री हो। यानी जो आपके पास जो है टेक्निकल डिग्री चाहिए। असिस्टेंट लोको पायलट जो है, है ना, अगर आपको रेलवे का जो ड्राइवर बनना है, जैसे फ्रेंड्स आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा, अगर आपको रेलवे में ड्राइवर बनना है तो आपको जो है कोई भी टेक्निकल डिग्री ज़रूरी है। अगर आप अभी टेंथ टेंथ में हो या टेंथ आपने पास कर ली है, अगर आप अगर आप सोच रहे हो कि मैं ट्वेल्थ करूँगा फिर आर्ट्स में चला जाऊँगा, ग्रेजुएशन करूँगा और उसके बाद मैं लोको पायलट का जो है ना, जो है उसकी एग्ज़ाम भरूंगा, तो फ्रेंड्स वहाँ फिर आपको जो है प्रॉब्लम आ जाएगी। अभी जो है आपके पास अभी टाइम है, क्योंकि अभी नेक्स्ट वैकेंसी आने में भी अभी टाइम है, है ना। और आप जो है सबसे पहले जो है आईटीआई करो, आईटीआई जो है मस्ट है, है ना, आईटीआई आपको करना ही करना है। अब आईटीआई मैं बता भी देता हूँ आईटीआई आपको कौन कौन से ट्रेड में करना है, है ना फ्रेंड्स, मैं आपको बता भी देता हूँ। अगर आप आईटीआई करेंगे तो आपको कौन कौन से ट्रेड में करना है। अगर आप आईटीआई कर सकते हैं, देखिए इलेक्ट्रिशियन में कर सकते हैं, मोटर मैकेनिक में कर सकते हैं, आरएसी में कर सकते हैं, वायरमैन में कर सकते हैं, फीटर है, रेडियो एंड टीवी है, है ना, ट्रैक्टर <clears throat> mechanic है, काफ़ी सारी काफ़ी सारी ट्रेड है फ्रेंड्स, काफ़ी सारी ट्रेड है। अब ये ट्रेड मिलती कैसे है, मैं इसमें आपको पूरी जानकारी बताऊंगा, कैसे ट्रेड मिलती है, कैसे आप, है ना। सपोज़ आप अभी टेंथ में हो, टेंथ में हो तो आपको जो है टेंथ के बाद जो है आईटीआई होती है, टेंथ के बाद आईटीआई होती है, टेंथ पास होना चाहिए पहले तो आपको टेंथ ही पास होना है, है ना। उसके बाद जो है आईटीआई का एंट्रेंस फॉर्म आता है, आईटीआई का जो है ना एंट्रेंस फॉर्म आता है, जो एडमिशन का फॉर्म होता है ना, तो आईटीआई पे जो है हर हर जो स्टेट का अलग अलग जो है, आप वहाँ पता कर लेना, आप जहाँ भी रहते होंगे, आईटीआई का जो है एंट्रेंस फॉर्म आता है। पहले आपको एंट्रेंस देना होता है, फिर जो आपके एंट्रेंस में जो भी मार्क्स आते हैं उसके आधार पे रैंक बनाई जाती है, है ना, रैंक बनाई जाती है, फिर आपकी जो है काउंसलिंग करी जाती है, फिर आपको जो है ट्रेड ट्रेड दी जाती है फिर आपको, है ना। अगर आपको अच्छी ट्रेड चाहिए, आपको मनपसंद ट्रेड चाहिए, तो आप जो है इसकी जो एंट्रेंस की तैयारी है वो वो करते रहिए, है ना। क्योंकि आपके टेंथ के मार्क्स पे और एंट्रेंस का जो एग्ज़ाम होता है उसके मार्क्स पे, किसी किसी स्टेट में एग्ज़ाम होता है और किसी किसी स्टेट में वो टेंथ के जो मार्क्स हैं उसके आधार पे जो है वो मेरिट बनाई जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप जो है अपने अपने स्टेट का देख लेना, है ना। मैंने आपको बता दिया इसमें कौन कौन सी ट्रेड होनी चाहिए। इसमें मैं एक और बार बता देता हूँ, electrician, motor mechanic, R A C, wireman, radio and TV, tractor mechanic, fitter, wireman, काफ़ी मतलब लगभग लगभग सारी जो है वो वो ट्रेड है, है ना फ्रेंड्स। अब अब आईटीआई कौन सा होना चाहिए? अब आईटीआई चाहे आपने आईटीआई एनसीवीटी से कर रखा हो, चाहे आपने आईटीआई एससीवीटी से कर रखा हो, चाहे आपने आईटीआई एनसीवीटी से कर रखा हो, चाहे एससीवीटी से कर रखा हो, है ना, आपको जो भी मिले, है ना। पर मैं आप आपको दोनों में फ़र्क बता देता हूँ। एनसीवीटी जो होता है ऑल ओवर इंडिया के लिए होता है और एससीवीटी जो होता है वो स्टेट वाइज होता है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आप अगर आपको दोनों ऑप्शन मिले हैं तो आप जो है सबसे पहले एनसीवीटी में करें। ठीक है फ्रेंड्स, आप आईटीआई जो है एनसीवीटी में करें। अब मैं डिप्लोमा की बात करता हूँ। डिप्लोमा की भी सेम यही कंडीशन है। अगर आप डिप्लोमा करते हैं तो सेम सेम यही कंडीशन है। अब डिप्लोमा में जो ट्रेड आती है, है ना, ट्रेड आती है, मैं ट्रेड बता देता हूँ। डिप्लोमा जो है पॉलिटेक्निक डिप्लोमा, ये भी तीन जो ये तीन साल का होता है, ये भी टेंथ के बाद होता है और तीन साल का होता है। इसमें भी एंट्रेंस एग्जाम होता है। एंट्रेंस एग्जाम के बाद जो है आपकी रैंक आती है, वो रैंक के हिसाब से जो है आपको ट्रेड मिलती है और कॉलेज मिलता है। ठीक है फ्रेंड्स, मैं इसमें आपको बता देता हूँ ट्रेड कौन कौन सी हो, हो, होनी चाहिए इसमें। एक इसमें मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक और ऑटोमोबाइल। इसमें यह है चार से पाँच तरह की जो है ट्रेड होनी चाहिए, जिसमें जो है आपने डिप्लोमा करा हो। और बीटेक की डिग्री की बात करो, डिग्री भी में डिग्री में भी जो है सेम ट्रेड होनी चाहिए। यानी कहने का मतलब यह है, अगर आपको ड्राइवर बनना है, है ना, ड्राइवर बनना है तो आपको जो है कोई भी टेक्निकल डिग्री चाहिए, कोई भी टेक्निकल डिग्री होनी चाहिए। अगर आप अभी टेंथ में हैं या आपने टेंथ पास कर ली है तो आपको जो है सबसे पहले जो है दो साल का जो है आईटीआई का आईटीआई का जो है डिप्लोमा करना पड़ेगा, आईटीआई करनी पड़ेगी सॉरी, है ना। डिप्लोमा तीन साल का होता है। अगर आप डिप्लोमा करना चाहते हैं तो आप पॉलिटेक्निक डिप्लोमा भी कर सकते हैं, है ना। और फिर जो है आप जो है फिर जब इसकी जो वैकेंसी वैकेंसी की बात करें तो फ्रेंड्स देखिए इसकी वैकेंसी जो आई थी दो हज़ार अट्ठारह में शायद इसकी वैकेंसी आई थी, है ना। 2018 में जो है इसकी वैकेंसी आई थी। मैं आपको सारा दिखा भी देता हूँ कितनी कितनी वैकेंसी आई थी, क्या क्या आया था, है ना, और सब कुछ चीज़ मैं बता देता हूँ फ्रेंड्स मैं आपको, ठीक है फ्रेंड्स। और आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहे और जो बच्चे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स। मैं इसमें बता देता हूँ, ये जो असिस्टेंट लोको पायलट है ना, ड्राइवर को क्या कहते हैं friends, assistant loco pilot, A L P, A L P technician, railway requirement board, ministry of railway. इसकी जो वैकेंसी आई थी फ्रेंड्स 2018 में वैकेंसी आई थी, है ना। आप काफ़ी बच्चों ने जो है इसका फॉर्म भरा भी था। जो बच्चे किसी कारण से फॉर्म नहीं भर पाए थे या तो उन पर टेक्निकल डिग्री नहीं थी, है ना, क्योंकि रेलवे ने इसमें साफ-साफ कह दिया है अगर हमें जो है टेक्निकल डिग्री चाहिए, है ना, क्योंकि ये टेक्निकल काम है वहाँ पे जो है, है ना। आप वहाँ पे अलग-अलग फील्ड है, इलेक्ट्रिशियन का अलग है, मैकेनिकल अलग है, ऑटोमोबाइल अलग है, सबका अलग-अलग है। तो उनको जो है टेक्निकल डिग्री चाहिए। टेक्निकल डिग्री आपके पास मस्ट है, वो होनी होनी चाहिए, या आप आईटीआई हो या डिप्लोमा हो या डिग्री हो, ठीक है फ्रेंड्स। अब इसकी वैकेंसी की बात करें तो 2018 में फ्रेंड्स इसकी वैकेंसी आई थी। आप देख, देख भी सकते हैं स्क्रीन पे, काफ़ी बच्चों ने इसमें सेलेक्ट भी होंगे, काफ़ी बच्चों ने इसका फॉर्म भी भरा था, काफ़ी बच्चे जो है इसमें C B T one clear करा होगा तो सी बी टी टू में नहीं हो पाया था, है ना, क्योंकि इसकी जो है इस, इस पर ट्वेल्थ भी था, इस बार जो था ट्वेल्थ भी था, लेकिन ट्वेल्थ की जो थी वो पी सी एम की जो है मेरिट काफ़ी हाई चली गई थी, इसी कारण जो है काफ़ी बच्चों का जो है इसमें सिलेक्शन नहीं हो पाया था, है ना। तो अभी भी अगर टाइम है आप पे, है ना, फिर रेलवे को आप कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि रेलवे ने साफ साफ कह दिया है कि अगर आपको असिस्टेंट लोको पायलट बनना है तो आपको जो है कोई भी टेक्निकल डिग्री होनी चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। अब आगे चलते हैं फ्रेंड्स, ये देख लीजिए C B C E N zero one है दो हज़ार अट्ठारह शॉर्ट डिटेल ऑफ नोटिफिकेशन, ये वैकेंसी आई थी फ्रेंड्स 2018 में, है ना। मैं सब फ्रेंड्स आपको प्रूफ के साथ दिखा रहा हूँ। और इसका C B T one, C B T one जो था फर्स्ट स्टेट एग्ज़ाम जो है था 9 से 31 अगस्त तक हुआ था, है ना। एडमिट कार्ड जो है पाँच आठ कोर्स का एडमिट कार्ड आ गया था, है ना। मतलब सब कुछ चीज़ ये, ये हो गई थी, है ना फ्रेंड्स। अब मैं आपको आगे लेके चलता हूँ, है ना फ्रेंड्स, मैं इसमें आपको आगे लेके चलता हूँ।
ये देखिए फ्रेंड्स, इस जो वैकेंसी जो आई थी, जो जो वैकेंसी आई थी छब्बीस हज़ार पाँच सौ दो वैकेंसी आई थी, जो इसे जो बढ़ा दिया गया था, जो 2018 की एएलपी और टेक्नीशियन की जो वैकेंसी आई थी फ्रेंड्स, है ना, तो इसकी जो वैकेंसी आई थी छब्बीस हाँ छब्बीस हज़ार छब्बीस हज़ार पाँच सौ दो, और इसको बढ़ा के कितना बासठ हज़ार कर दिया था फ्रेंड्स। बासठ हज़ार जो है इनकी जो है डबल वैकेंसी कर दी थी, है ना, क्योंकि एएलपी की जो है काफ़ी ज़रूरत थी, है ना, रेलवे में जो है काफ़ी ज़रूरत थी ना ड्राइविंग ड्राइवर की, तो इसकी जो है वैकेंसी जो है गवर्नमेंट ने बढ़ा दी थी। ठीक है फ्रेंड्स, और इसमें मैं बता देता हूँ, अब आपको लेके चलता हूँ इसमें assistant loco pilot, assistant loco pilot का आप देख लीजिए, ये है, ये टेक्नीशियन का है और ये असिस्टेंट लोको पायलट का है। ये देख लीजिए फ्रेंड्स, इसमें ये जो इसमें क्या पूछा गया है, ten plus two, ten plus two degree, diploma and certificate. बस वही, या तो आपके पास आईटीआई का हो या डिप्लोमा हो या डिग्री हो। ठीक है फ्रेंड्स, आपको आगे लेके चलता हूँ। एज, एज क्राइटेरिया, मैं, मैं ये आपको 2018 वाला जो नोटिफिकेशन आया था एएलपी वाला, मैं उसके हिसाब से बता रहा हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, अब एज जो इन्होंने एज जो इन्होंने मांगी थी, यूआर यानी जनरल के लिए जो थी वो 30, ओबीसी के लिए है 33 एंड एससी के लिए जो है 35, 35 जो है ये एज रखी गई थी। फ्रेंड्स आप लास्ट तक बने रहे, मैं इसमें आपको सब कुछ बताऊंगा। ठीक है फ्रेंड्स, और जो बच्चे नए हैं वो चैनल को जो है सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। अब मैं आपको बताता हूँ फ्रेंड्स इसमें कि ट्रेड कौन कौन सी है, ट्रेड कौन कौन सी है। ये फ्रेंड्स आप देख भी सकते हैं, trade, post name, post and trade name. इसमें देखिए इलेक्ट्रिशियन, इलेक्ट्रॉनिक, वायरमैन, मशीनिस्ट, ये सारी फ्रेंड्स मैंने आपको बता दिया, पहले ही बता दिया, एक बार एक बार और देख लो, अगर किसी को नहीं पता है वो, वो जो है स्क्रीनशॉट खींच सकता है। इलेक्ट्रॉनिक, मशीनिस्ट, है ना, radio and TV, wireman, RAC, air condition, है ना, यही सही, यही सारी इलेक्ट्रिशियन, इंस्ट्रूमेंट, यही सारी जो है ट्रेड है। मतलब आपके पास जो है टेक्निकल डिग्री होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको रेलवे में जॉब करनी है तो आपको जो है टेक्निकल डिग्री होना जो है वो काफ़ी ज़रूरी है। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं आपको फ्रेंड्स इसके आगे लेके चलता हूँ। मैं इसमें आपको बताता हूँ कि आप इसके फॉर्म आने के कब तक चांसेस हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अभी जो वैकेंसी आई थी 2018 में आई थी रेलवे की एएलपी की जो वैकेंसी है 2018 में जो है इसकी वैकेंसी आई थी। अगर नेक्स्ट वैकेंसी आने की बात करें तो फ्रेंड्स अभी चल रहा है 2020, 2020, 2020, 2020 चल रहा है, 2020 चल रहा है फ्रेंड्स। 2020 में अभी आपके पास कुछ नहीं आएगा, क्योंकि रेलवे के पास अभी ऑलरेडी जो है दो बहुत भारी संख्या में एग्ज़ाम है, एक एनटीपीसी, एनटीपीसी और एक ग्रुप डी। क्योंकि अभी जो है रेलवे पे जो है अभी काफ़ी बड़ी संख्या में, और इसमें से, इसमें जो संख्या है दो करोड़ से भी ज़्यादा बच्चों की संख्या है इसमें। तो अभी जो रेलवे में अभी काफ़ी जो है प्रेशर है अभी इन एग्ज़ाम को कैसे कराना है, कैसे हैंडल करना है, मतलब सब कुछ है इस एग्ज़ाम को कैसे कराना है, अभी रेलवे पे अभी काफ़ी प्रेशर है। तो मान के चले फ्रेंड्स 2000, एक मिनट फ्रेंड्स, अभी मान के चले 2022 या 23, 22 या 23 में जो है आपको एएलपी की जो है न्यू वैकेंसी दिख सकती है। उससे पहले जो है एएलपी की न्यू वैकेंसी का कोई भी चांस नहीं है, क्योंकि रेलवे पे अभी काफ़ी प्रेशर है, है ना, काफ़ी अभी जो है एग्ज़ाम कराना है। अभी दो करोड़ से भी ज़्यादा बच्चों ने जो है आवेदन कर रखा है एनटीपीसी एंड ग्रुप डी में। और आप भी तैयारी कर रहे होगे, है ना, आपके भाई बहन है ना तैयारी कर रहे होंगे, एनटीपीसी की भी कर रहे होंगे, ग्रुप डी की भी कर रहे होंगे, क्योंकि रेलवे पे तो अभी काफ़ी प्रेशर है, तो अभी तो एएलपी की वैकेंसी अभी आ नहीं सकती, है ना। तो आप बोल रहे होंगे अभी तो काफ़ी टाइम है, है ना, आप अभी से क्यों, क्यों बता रहे हैं? तो फ्रेंड्स मैं इसलिए बता रहा हूँ अभी से, क्योंकि अभी आप, अभी आपके पास टेंथ में होंगे, या अभी आप टेंथ में होंगे, या कोई ट्वेल्थ में होगा, है ना, या किसी ने ग्रेजुएशन कर रहा होगा, तो अभी भी टाइम है। रेलवे ने पहले भी कह दिया है और साफ-साफ कह दिया है कि आपके पास आईटीआई कोई भी टेक्निकल डिग्री होनी बहुत ज़रूरी है। टेक्निकल डिग्री होनी होनी है, टेक्निकल डिग्री जो है आपको बहुत ज़रूरी है। और अब तो रेलवे ने ये भी कह दिया है कि अगर आगे की जो ग्रुप डी की भर्ती है, जो आगे जो ये वाली भर्ती तो नहीं, 2019 वाली नहीं, जो 2019 के बाद ग्रुप डी की भर्ती आएगी उसमें आईटीआई जो होगा वो अनिवार्य हो जाएगा। आईटीआई जो है वो अनिवार्य हो जाएगा। तो आप जो है अगर आईटीआई देखिए, आपको आईटीआई जो है आपको दोनों तरफ फ़ायदा करेगा, दोनों तरफ जो है आपको आईटीआई जो है वो फा-, वो फ़ायदा दिलाएगा, है ना। एक तो आपको एएलपी में भी काम आएगा, है ना, एएलपी में भी काम आएगा। ग्रुप डी की अगर कोई भर्ती आ-, आती है, है ना, आगे जो भी ग्रुप डी की भर्ती आएगी वहाँ भी, क्योंकि रेलवे के जो है ना पीयूष गोयल जी ने जो है साफ-साफ बोल दिया था कि हम आई जब ग्रुप डी, ग्रुप डी की आगे जो हम भर्ती लेंगे उसमें जो है आईटीआई जो है मस्ट हो जाएगा। उन्होंने पहले ही कह दिया था, अगर किसी ने भी अगर अभी तक <clears throat> है ना आईटीआई नहीं किया है तो आईटीआई कर लें, क्योंकि आईटीआई जो है बहुत ज़रूरी है। आईटीआई के फ़ायदे फ्रेंड्स बहुत है, बहुत है। इसके लिए आपके पास जो है टेक्निकल डिग्री होनी बहुत ज़रूरी है, आगे का जो है आपके रास्ते खुल जाते हैं आईटीआई से। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं आपका एएलपी का बता देता हूँ। एएलपी की 2023 तक तेईस, तेईस से चौबीस, चौबीस तक जो है इसकी वैकेंसी, तेईस तक जो है इसकी वैकेंसी आने के चांसेस हैं। अगर आप अभी सोच रहे हैं कि एएलपी की न्यू वैकेंसी आ जाएगी तो अभी जो है दूर दूर तक कोई भी चांसेस नहीं है, क्योंकि रेलवे पे वैसे ही अभी एनटीपीसी और ग्रुप डी, एनटीपीसी ग्रुप डी में भी जो है एक से दो साल लग जाएंगे इसका पूरा प्रोसेस ख़त्म होने में, है ना। इस साल तो, इस साल के नवंबर या दिसंबर तक जो है वो एनटीपीसी ही होएगा, और एनटीपीसी का भी सीबीटी टू भी होएगा, है ना। फिर साइको होएगा, फिर टाइपिंग टेस्ट है, उसमें भी काफ़ी लंबा प्रोसेस है, है ना। ऐसी ग्रुप डी का है, ग्रुप डी का भी एग्ज़ाम जो है दो हज़ार बीस तक जो है वो काफ़ी मुश्किल लग रहा है, काफ़ी मुश्किल है कि रेलवे जो है वो ले ले एग्ज़ाम, है ना। ये तो यही चीज़ है फ्रेंड्स, मैं आपको बता देता हूँ कि एएलपी, अगर एएलपी में सीबीटी वन, एक तो सीबीटी वन होएगा, फिर उसके बाद जो है सीबीटी टू होएगा, फिर उसके बाद जो है आपका मेडिकल होएगा, है ना, किसी का माइड मेडिकल होएगा, साइको होएगा, वो काफ़ी काफ़ी चीज़ें। और मेडिकल जो होता है इसमें ए वन का होता है, मेडिकल का जो स्टैंडर्ड है फ्रेंड्स इसमें जो होता है ए वन का होता है, ए वन जो है मेडिकल का स्टैंडर्ड होता है, ठीक है। ए वन का मतलब जब आपको जो है बस आँख मतलब दूर तक का जो है वो दिखना चाहिए, बस चश्मा उश्मा जो है, चश्मा ना, चश्मा इसमें अलाउड नहीं है और चश्मा ना लगाया हो, बस आप जब आप ड्राइवर बनेंगे, है ना, अगर आपका कोई दूर से समझ लो सिग्नल आ गया है, रेड, रेड लाइट है आगे, तो आपको दूर तक का जो है वो दिखाई देना चाहिए। इसलिए जो इसका मेडिकल स्टैंडर्ड है काफ़ी हाई है, ए वन जो है इसका मेडिकल स्टैंडर्ड है, तो आपको जो है दूर तक का इसमें दिखाई देना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो यही सारा कुछ बताना था A L P, A L P को लेके, है ना। अगर आप ए एल पी का सपना देख रहे हैं कि ड्राइवर कैसे बनना है, है ना, तो आप जो है सबसे पहले जो है आपको टेक्निकल डिग्री होनी चाहिए। जिसके पास टेक्निकल डिग्री है, मैं उस उनका भी बता देता हूँ जिनके पास टेक्निकल डिग्री है, जिनके पास टेक्निकल डिग्री है, है ना, और वो जो है प्रीवियस ईयर जो है जो ला दो हज़ार अट्ठारह, दो, जो दो हज़ार अट्ठारह सी बी टी वन, जो सी बी टी वन में जो भी क्वेश्चन पूछे गए उनकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब रेलवे पूछता क्या है, कुछ भी नहीं। रेलवे क्या पूछता है, रीजनिंग पूछता है, साइंस आती है रेलवे में, रीजनिंग है, साइंस है, मैथ्स, और क्या पूछता है रेलवे, और कुछ भी नहीं पूछता, और करंट अफेयर और जी के। सिर्फ आपको यही चीज़ तैयार करनी है आपको, है ना। जिसके पास टेक्निकल डिग्री है और जिसके पास टेक्निकल डिग्री नहीं है वो, वो जो है वो आईटीआई कर सकता है, डिप्लोमा कर सकता है और डिग्री कर सकता है। अब मैं टेंथ, अगर आप आईटीआई करना चाहते हैं तो टेंथ पास होना चाहिए, डिप्लोमा करना चाहते हैं तो ट्वेल्थ पास साइंस से, बीटेक करना चाहते हैं तो आपको जो है वो भी बारहवीं पास होना चाहिए साइंस के साथ, है ना। फिर आपका जो एंट्रेंस होएगा वो काफ़ी चीज़ें हैं, है ना।
अगर आपको ये देखना है कि आप आईटीआई कैसे, आईटीआई के लिए तो फ्रेंड्स आपको एंट्रेंस एग्जाम, पहले तो आपको टेंथ पास होनी चाहिए, उसके बाद आपको एक एंट्रेंस एग्जाम होता है आईटीआई का। हर स्टेट में जो है अब अलग-अलग होता है, सबका अलग-अलग होता है। किसी में एंट्रेंस एग्जाम से होता है, किसी में टेंथ के मार्क्स से मेरिट बनाई जाती है। तो आप, आप जो है अपने अपने जो है स्टेट का वो देख लेना, जहाँ भी सरकारी कॉलेज होगा आईटीआई का, वहाँ जाके जो है एक बार इंक्वायरी ले लेना आप, है ना। बाकी पता कर लेना, डिप्लोमा का भी वैसी है और बीटेक डिग्री का भी वैसी है, है ना। अब मैंने आपको ट्रेड मैंने आपको बता दी है, ट्रेड मैं आपको एक बार और बता देता हूँ। Motor mechanic, R A C, wireman, fitter, radio and TV, tractor mechanic और ट्रैक्टर मैकेनिक, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रीशियन, यही सब जो मेन मेन ट्रेड होती है वही ट्रेड है फ्रेंड्स। और आईटीआई जो है अगर आपको एनसीवीटी से ही करना, एनसीवीटी से ही करना, अगर बाई चांस अगर आपको एनसीवीटी नहीं मिल रहा है तो ही आप एससीवीटी से ही करना, ठीक है फ्रेंड्स। क्योंकि एनसीवीटी के फ़ायदा फ़ायदा बहुत है। एनसीवीटी ऑल ओवर इंडिया है, है ना, नेशनल के लिए, नेशनल के लिए एनसीवीटी जो है नेशनल के लिए है, ठीक है फ्रेंड्स। और एससीवीटी जो होगा आपके स्टेट में ही होगा, स्टेट में ही होगा। वैसे तो अब काफ़ी जगह जो है एससीवीटी जो है वो ख़त्म ही होता जा रहा है, है ना। तो मैंने इसमें फ्रेंड्स आपको सब कुछ बता दिया कि अगर आप अभी नए हैं, आपने अगर सपना देखा है कि ड्राइवर कैसे बनना है रेलवे में, तो आप जो है इस वीडियो को पूरा देखें, अच्छे से देखें। अगर आप पे कोई अभी टेक्निकल डिग्री नहीं है तो आप आईटीआई कर लें, सबसे पहले मस्ट है आईटीआई करना, क्योंकि रेल, क्योंकि आईटीआई आपका जो है ग्रुप डी में भी काम आना है और ग्रुप डी में भी काम आना है, और आप एएलपी की जो नेक्स्ट वैकेंसी आएगी वो उसमें भी काम आना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको जो है आईटीआई करना जो है वो काफ़ी मस्ट है। और कोई भी अगर आपका कमेंट है तो आप कमेंट, कमेंट सेक्शन पे बताइए। और आपको जो है ये आईटीआई जो है मान्यता प्राप्त बोर्ड से ही होना है, ऐसा नहीं कि कहीं से भी डिस्टेंस वाला कर लिया है ना, वो, वो नहीं चलेगा फ्रेंड्स, है ना। किसी भी यूनिवर्सिटी से या जो, जो गवर्नमेंट से मान्यता प्राप्त हो, बस आपको वहाँ से अपनी जो है डिप्लोमा डिग्री ले लेनी है, ठीक है फ्रेंड्स। और कोई अगर आपका कमेंट है तो कमेंट सेक्शन पे बताइए, कोई भी क्वेश्चन है तो इस, इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है एक छोटा सा भी तो आप बताइए, कमेंट सेक्शन में बताइए। वैकेंसी की बात करें तो तेईस चौबीस से पहले जो है एएलपी की वैकेंसी नहीं, नहीं मिलेगी आपको, देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि अभी जो है एनटीपीसी और ग्रुप डी, एनटीपीसी और ग्रुप डी का जो है अभी वही एग्ज़ाम जो है वो अभी काफ़ी पेंडिंग में है, तो आपको जो है अभी न्यू वैकेंसी जो है एएलपी की नहीं देखने को मिलेगी। मैं इसमें सब कुछ, और इसके बाद जो है अगर आप C B T one, C B T two, psycho ये सब कुछ मेडिकल भी क्लियर कर लेते हो तो उसके बाद जो है फ्रेंड्स छः महीने की आपको ट्रेनिंग पे भेजा जाता है, है ना। सैलरी की बात करते हैं चालीस पचास हज़ार आपको आराम से सैलरी मिल जाती है, अलाउंसेस अच्छे अच्छे मिलते हैं, बहुत सुविधा है इसमें, है ना। सबसे ज़्यादा सुविधा रेलवे में ही है, आपको पता है फ्रेंड्स, है ना। बहुत काफ़ी अच्छी अच्छी सुविधा है इसमें।
और कोई जानकारी है तो फ्रेंड्स बताइए, और कुछ पूछना चाहते हैं तो फ्रेंड्स बताइए, आप कमेंट सेक्शन पे बताइए। जो भी क्वेश्चन होगा मैं आपको जो है आंसर देने की कोशिश करूंगा। बताइए फ्रेंड्स, आईटीआई कैसे करें? आईटीआई अगर अभी आप टेंथ, अगर आप अभी पहले तो सबसे पहले आपको टेंथ पास करनी होगी, उसके बाद जो है आपको एंट्रेंस देना होगा। किसी किसी मैंने बताया ना, किसी किसी इसमें जहाँ आप रहते हैं वहाँ किसी भी सरकारी कॉलेज में आप चले जाना, आईटीआई के कॉलेज में चले जाना, वहाँ पता कर लेना, क्योंकि फॉर्म कब तक आते हैं कब तक नहीं आते, फिर आप फॉर्म भर देना। आपके टेंथ के मार्क्स के हिसाब से ही मेरिट बनाई जाती है और किसी किसी स्टेट में वहाँ जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है, तो आप देख लेना अपने अपने वहाँ का क्या क्या है। एग्ज़ाम का मैंने आपको बता दिया, सब्जेक्ट मैंने आपको बता दिया, क्या क्या पढ़ना है फ्रेंड्स मैंने आपको वो सब बता दिया है। ठीक है फ्रेंड्स, आपको मैथ्स, मैथ्स कवर करनी है। जो, जो बच्चे जो, जो जिसके पास टेक्निकल डिग्री है उनको मैथ्स कवर करनी है, साइंस कवर करनी है, रीजनिंग, साइंस कवर, रीजनिंग और जीके और GK GS current affair, GK और करंट। ये आपको जो है आप अपने आप जो है जितने भी एएलपी के जो एग्ज़ाम हुए हैं लास्ट ईयर 2018 वाली जो उसमें वैकेंसी थी टेक्नीशियन है ना, टेक्नीशियन और एएलपी, एएलपी के जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं आप जो है उनकी, उनको प्रीवियस ईयर जो उनकी तैयार उनसे करें तैयारी, उनसे करें आप तैयारी। ठीक है फ्रेंड्स, अगर सब कुछ चीज़ें मैंने फ्रेंड्स आपको बता दी। डिप्लोमा की बात करें तो डिप्लोमा के सब्जेक्ट पूछ रहे हैं बच्चे, तो उसमें जो ट्रेड है उसमें आपकी मैकेनिकल होनी चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रि-, इलेक्ट्रिकल, ऑटोमोबाइल। ठीक है फ्रेंड्स, कंप्यूटर से नहीं फ्रेंड्स, कंप्यूटर जो है वो टेक्निकल में नहीं आता है ना। वैकेंसी की बात करें तो वैकेंसी फ्रेंड 2023 या 24 से 23 या 24 में जो है इसकी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, उससे पहले देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि अभी जो है एनटीपीसी जो और ग्रुप डी जो है पेंडिंग है, एग्ज़ाम जो है पेंडिंग है। और आप सिर्फ इसी के चक्कर में मत रहिए फ्रेंड्स, मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, है ना। अगर आप, अगर आप जो है सिर्फ आप इसी के चक्कर में मत रहिए, अगर छोटे मोटे कोई से भी फॉर्म अगर आते हैं, है ना, समझ लो अगर एसएससी, जैसे एसएससी का अगर कोई भी फॉर्म आता है तो आप उसकी भी तैयारी करते रहिए। ये जो मैंने आपको सब्जेक्ट बताए हैं ये आपका सब में काम आएगा, ऐसा नहीं कि ये सिर्फ रेलवे के लिए ही बताया मैंने, ये आपका सब में ही काम आएगा। सिर्फ आपको एक इंग्लिश, एक इंग्लिश ये ऐसा सब्जेक्ट पढ़ना है जो एसएससी में आता है और बाकी सब्जेक्ट आपके सेम है।
मैथ्स एसएससी में काम आएगी आपकी, साइंस एसएससी में काम आएगी, रीजनिंग एसएससी में काम आएगी, जीके और करंट वो एसएससी में काम आएगी। सिर्फ आपको एक सिंगल सब्जेक्ट जो आपका ऐड हो जाएगा एसएससी में, वो सिर्फ एक इंग्लिश ही ऐड हो जाएगा और सारा काम आपका इसमें ही हो जाएगा, है ना। अगर आप फ्रेंड्स अभी और कोई एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप उसे भी करते रहिए, आप ऐसा नहीं है आप उसे मत छोड़िए, आप उसे भी करते रहिए। अगर आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसे भी करते रहिए। सपोज़ अगर आपका एसएससी में अगर हो जाता है, है ना, एसएससी समझ लो एमटीएस में ही हो जाता है या टेन प्लस टू एमटीएस में हो जाता है, अगर एसएससी आपका एमटीएस में हो जाता है, है ना, आप तैयारी करते रहना। आपकी जब ये एसएससी में अगर आप आपकी जॉब लग जाएगी जब करते रहना, है ना। फिर उसके बाद जब एएलपी में 2023 या 24 में अगर एएलपी की वैकेंसी आती है तो वहाँ से भर देना और एसएससी एमटीएस से रिजाइन दे देना, है ना। तो आप तैयारी करते रहना फ्रेंड्स, कहीं ना कहीं है करते रहो, किसी एक चीज़ के भरोसे मत मत रखो, है ना। हो सकता है कि आप आपको एसएससी एमटीएस में ही जाना हो, है ना, एएलपी में अगर एएलपी आपका सपना हो ड्राइवर बनना, हो सकता है कि आप एसएससी एमटीएस में निकल जाए, है ना। तो वही चीज़ है फ्रेंड्स, आप जो है तैयारी ना छोड़े, तैयारी करते रहें। तो इसी के साथ फ्रेंड्स सेशन को एंड करते हैं। इसके रिगार्डिंग टेक्नीशियन, एएलपी या रेलवे, एनटीपीसी, ग्रुप डी, किसी के भी रिगार्डिंग आपका कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी इंक्वायरी हो, तो आप जो है कमेंट सेक्शन पे बता दीजिए फ्रेंड्स, कमेंट सेक्शन पे बता देना। मैं इस कोई भी जो, जो भी आपका कमेंट होगा मैं आपकी पूरी जानकारी दूंगा आपको, ठीक है, कमेंट सेक्शन पे बताऊंगा मैं आपको, ठीक है फ्रेंड्स। और जो भी बच्चे नए हैं वो चैनल को जो है सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि जो है ऐसी जो वीडियो जो है आपको मिल सके, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स, तो फिर इस वीडियो को जो फ्रेंड्स है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, आपके भाई बहन सबको जो है इनको वीडियो को शेयर करें जो इनकी तैयारी करना चाहते हैं और जो तैयारी कर भी रहे हैं उनको भी शेयर करें, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स फिर चलिए, thank you friends. Friends अच्छा लगा तो लाइक करें फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए thank you friends.